Childmentorkitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूँ कस्टर्ड केक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एक पैन लेंगे, इसमें आधा कप पानी डालेंगे और पानी से थोड़ी ज़्यादा हम चीनी डालेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे Food colour एक चुटकी, एक चुटकी इलायची पाउडर और इसे तब तक पकाएंगे जब तक ये थोड़ा थिक ना हो जाए। तो चलिए दूसरी साइड चलते हैं। एक पैन लेंगे, इसमें दो कप दूध डालेंगे और दो से तीन चम्मच लेंगे दूध और इसमें एक चम्मच custard powder डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे एक साइड पर रख देंगे और दूध में डालेंगे इलायची पाउडर, एक चम्मच चीनी और Food colour और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चीनी हम एक चम्मच डालेंगे क्योंकि हमने sugar syrup भी बनाया हुआ है। इसमें एक उबाल आने दें और अब हम इसमें डालेंगे जो कस्टर्ड का घोल बनाया था, एक एक चम्मच करके डालते जाएंगे और इसे हिलाते जाएंगे। एक ही बार में इसे नहीं डालना, एक एक चम्मच करके डालेंगे और हिलाते रहेंगे। अब हम इसे सारा डाल देंगे और इसे तब तक पकाना है जब तक ये थोड़ा थिक ना हो जाए। तो देखिए थिक हो चुका है। अब हम इसे चम्मच से चेक करेंगे। जब चम्मच की ऐसी लेयर बने इसके ऊपर तो समझो हो चुका है। अब हम रस लेंगे, एक बाउल लेंगे और इसमें ऐसे रस को बिछा देंगे, इसे चारों तरफ से कवर कर देंगे और इसके ऊपर डालेंगे sugar syrup, अच्छे से इसे फैला देंगे। और इसके ऊपर डालेंगे कस्टर्ड, इसे भी अच्छे से ऊपर फैला देंगे इसके। और अब डालेंगे ड्राई फ्रूट्स और टूटी फ्रूटी डाल देंगे। ऐसे ही एक लेयर हम इसकी और ऊपर बनाएंगे, ऐसे बिछा देंगे और जो साइड्स बची है उसमें हम रस को ऐसे तोड़कर लगा देंगे और छोटे टुकड़े हम दोनों साइड पर लगा देंगे और इसके ऊपर भी sugar syrup डाल देंगे, अच्छे से फैला देंगे और ऊपर से हम डालेंगे कस्टर्ड, अच्छे से इसे फैला देंगे और इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे और टूटी फ्रूटी डाल देंगे। तो चलिए ये फ्रीज़र में रखने के लिए तैयार है। दो घंटे के लिए हम इसे फ्रीज़र में रखेंगे। ओवरनाइट भी रख सकते हैं, लेकिन मैं इसे दो घंटे के लिए रखूँगी। दो घंटे के बाद ये कुछ ऐसा हो चुका है। अब मैं इसे आपको कट कर कर बताती हूँ। अगर मैं थोड़ा टाइम और रखती तो ये थोड़ा और अच्छा हो जाता। चलो कोई बात नहीं, अब हम इसे कट कर कर देखते हैं। आप भी ऐसे ही बनाइए, खाइए और मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए।